हुआ हैं वेल्कम बैंग दिस वसीम और आज के इंगलिश स्पीकिंग प्रैक्टिस में बहुत ही अच्छा मैंने आसान सा आपके लिए इस पोकें इंगलिश इस्ट्रक्चर रख्या और मैं यही कहता हूं कि देखें इस्ट्रक्चर की एक अलग वैल्यू होती है कि स्ट्रक् मैंने आपसे बहुत अच्छे इंगलिश स्ट्रक्चर जो हैं वीडियो मैंने अपलोड की हैं और उमीद करता हूं कि आप उससे फायदा जरूर उठा रहे होंगे और शेयर कर रहे होंगे अपने फ्रेंड्स के साथ दूसरे रिलेटिव के साथ और अपने जाने वालों के स साथ और यह कहता हूं कि इस लेसन को भी आप शेयर करना ना भूलें और आपके लाइक्स और कमिट्स का मुझे इंतजार रहता है करना ना भूला करें इस से वेरी होसला अफजाई होती है तो लेसन की तरफ चलें अगर हम बात करते हैं पहले थोड़ा समय ग्राउंड बना नहीं की आपने हैसिटेशन खतम करने की कोशिच नहीं की तो आपके जहन में यही आरा होगा कि ट्राइब क्या रहा होगा ट्राइब यह common बात जो सुनते हैं उर्दू या हिन्दी तो उसी से हम ट्रैंस्लेट कर रहे होते हैं तो उसी से थोड़ा सा आप हगए और अपनी English इसको अच्छा करें जिस तरह एक फेस होता है तो उस पर आप डिफरेंट क्रीम्स वगर अपलाई करते हैं और उसको अच्छे से साफ सुतरा रखें दूसरों के सामने अपीलिंग करते हैं तो बहुत इंट्रस्टिंग लेसन है आप इसको प्रेजिंट में भी बना सकते हैं प्रेस्ट में भी और फ्यूचर में भी तो हम जो है इसको करेंगे प्रेस्ट के सेंस में तो प्रेस्ट के सेंस में देखें एक वर्ड है अचैम्ट अचैम्ट माने होता है कोशिश करना तो यह है वर्ड हम इसको एजन नाउन इस्तमाल करेंगे में के साथ किसके साथ तो अ attempt हमारा है attempt को हम किस्तमाल तेरेंगे make के साथ right attempt attempt तो हो जाएगा हमारा past में हम लेते हैं subject plus made no attempt to v1 plus object right अगर present में आप आते हैं कि past में आ गया subject made no attempt to v1 plus object यानि वो काम जो आप आपने करने की कोशिश नहीं की अगर आप present में यतने friends तो क्या करेंगे subject plus make और bracket में makes अगर आपका subject पर ही शीट singular तो आपने makes करना है और अगर आपका है आई भी यू दे और कोई भी plural noun है plural subject है तो आप कर देंगे में subject make या makes no attempt to v1 plus object और अगर feature में करेंगे subject plus will plus make no attempt plus to attempt to plus v1 plus object तो आई ये lesson की जानिब बढ़ते हैं sentences उनसे practice करते हैं ताकि ये lesson आपकी समझ में आए ठीक है उसने जो है English सीखने की कोशिश नहीं की he made no attempt to learn English he made no attempt to learn English अच्छा आपने English बोलने की कोशिश नहीं की ठीक है की होगी आपने लेकिन मैं सिर्फ ये sentence बोल रहा हूं कि अगर किसी पार्टने बताया किस तरह English बोलनी और वो नहीं बोलता है you made no attempt to speak English you made no attempt to speak English अच्छा उन लोगों ने जो है मेरी मदद करने की कोशिश नहीं की they made no attempt to help me they made no attempt to help me right अच्छा Sarah ने खाना बनाने की कोशिश नहीं की इसलिए उसे आया नहीं Sarah made no attempt to cook meal Sarah made no attempt to cook meal यानि Sarah ने खाना बनाने की कोशिश नहीं की अगर हम बाग करें कि आपने अपनी hesitation या उसने जो है Sarah की friend ने कोई उसने जो है अपनी hesitation खतम करने की कोशिश नहीं की She made no attempt to abolish her hesitation आपने अपनी इसलाह करने की अपने आपको दुरूस करने की कोशिश नहीं की You made no attempt to rectify yourself आपने खुद की इसलाह या दुरूस करने की कोशिश नहीं की उसने अपनी खामियों पर काबू पाने की कोशिश नहीं की He made no attempt to overcome his flaws या उसने अपनी खामियों पर काबू पाने की कोशिश नहीं की आप present में अगर बनाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे के for example के वो इंगलीज बोलने की कोशिश नहीं करता है के He makes no attempt to speak English और उसने इंगलिज बोलने की कोशिश नहीं की He made no attempt to speak English वो इंगलिज बोलने की कोशिश नहीं करेगा He will make no attempt to speak English तो फ्रेंट उमीद करते हूं यह लेसन आपको पसंद आया है अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब के बराबर में बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलिएगा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखियेगा मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में कुछ नई चीज़ों के साथ बाइ बाइ